गणेश पर्व पर विसर्जन को लेकर जिला प्रशासन द्वारा नदी और तालाबों को प्रदूषण से बचाने अपनी पहल की गई। साथ ही शिवनाथ नदी में विसर्जन के दौरान फैले कचरे को एक जगह रखने लगाया गया जाल।
गणेश पर्व के बाद गणेश विसर्जन के दौरान नदी और तालाबों को प्रदूषण से मुक्त रखने जिला प्रशासन ने गाइडलाइन जारी की है, ताकि नदी व तालाबों को प्रदूषण से बचाया जा सके। जिसके तहत दुर्ग शिवनाथ नदी में भी जिला प्रशासन ने विसर्जन कुंड की स्थापना के साथ ही शिवनाथ नदी में विसर्जन के लिए लाए जा रहे प्रतिमाओं को एक निश्चित जगह पर विसर्जित करने इंतजाम किए हैं। इसी कड़ी में दुर्ग के शिवनाथ नदी तट पर जिला प्रशासन ने नदी में फैले कचरों को एक जगह रखने पहल करते हुए कुछ ही दूरी पर जाल बिछाया, जिससे नदी में आगे कचरा फैलने से रोका जा सके। जिला प्रशासन की इस पहल से नदी में फैलने वाले कचरों को तो रोका जा रहा है, अब देखना होगा कि आगे इन कचरों को प्रशासन नदी से बाहर कब तक निकालेगा। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।